Hello this is Inderjeet welcome you to the last review तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Bobby Deol starrer Class of 83 जो आज ही नेटफ्लिक्स के ऊपर प्रीमियर हुई है, रिलीज हुई है। फिल्म देखने के बाद मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं नेटफ्लिक्स की बुराई करूं, जो आजकल एज एन इंडियन कंटेंट हमारे सामने बहुत बुरा बुरा मटेरियल लेकर आ रहा है, या फिर मैं Shahrukh Khan production house Red Chillies Entertainment की बुराई करूं, जो इससे पहले हमारे सामने बेताल जैसी बेसुरी और बेताली वेब सीरीज लेकर आया था और अब Class of 83 with full of failures जैसी फिल्म हमारे सामने लेकर आया है। The only good thing about Class of 83 is Bobby Deol's acting. उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो कैरेक्टर लिखा गया है वो काफ़ी बढ़िया लिखा गया है और सिर्फ एक यही अच्छी बात है Class of 83 की। तारीफें मैं करता रहूँगा फिल्म की टाइम टू टाइम। अभी थोड़ा प्रकाश डालते हैं स्टोरी पे। तो ये कहानी है पुलिस ऑफिसर विजय सिंह की, जिसका सिर्फ एक ही सपना है कि वो बॉम्बे को कालसेकर जैसे गैंगस्टर से निजात दिला पाए। लेकिन कालसेकर के कॉन्टैक्ट्स और लिंक्स इतने ज़्यादा ऊंचे हैं कि पुलिस ऑफिसर विजय सिंह के हाथ उसके गिरेबान तक नहीं पहुंच पाते। और एक दिन बड़ी सॉलिड टिप मिलती है पुलिस ऑफिसर विजय सिंह को कालसेकर के अगेंस्ट, जिसके कारण वो अपनी बीमार पत्नी को पीछे छोड़कर कालसेकर के पीछे निकल जाता है। लेकिन इस बार भी कालसेकर उसके हाथ नहीं आता और इन रिजल्ट विजय सिंह को पनिशमेंट ट्रांसफर मिलती है in police training centre Nashik, जिस कारण वो अब डीन विजय सिंह हो चुके हैं। वहां पर उसे मिलते हैं पांच होनहार कैंडिडेट्स। अब विजय सिंह को लगता है कि यही पांचों हैं जो उसका सपना पूरा कर सकते हैं, इसलिए डीन विजय सिंह इन पांचों के कारण पूरी की पूरी यूनिट को एक अलग तरह की ट्रेनिंग देता है। और जब टाइम आ जाता है उनकी सर्विस ज्वाइन करने का, पुलिस सर्विस ज्वाइन करने का, तो वो भी डीन विजय सिंह के सपने को पूरा करने के लिए लग जाते हैं। अब पांचों निकल चुके हैं डीन विजय सिंह का सपना पूरा करने के लिए। स्टार्ट तो काफ़ी अच्छा मिलता है पांचों को, लेकिन बाद में पांचों के बीच में दरार भी आ जाती है और बहुत अप डाउन आते हैं। लेकिन दरार आती क्यों है ये मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि वो एक स्पॉइलर हो जाएगा। तो फिर फाइनली विजय सिंह का सपना पूरा हो पाता है कि नहीं, और क्या आप विजय सिंह को फाइनली एक्शन में देखते हो या नहीं, तो यही दो बातें हैं जो मुझे समझ आती हैं कि आप एक्सपेक्ट करोगे पूरी की पूरी फिल्म में। इसके लिए आपको फिल्म खुद देखनी होगी। So this is all about Class of 83। अगर मैं परफॉर्मेंसेस की बात करूं तो यहाँ पर सबसे बढ़िया जो परफॉर्मेंस ऑब्वियसली Bobby Deol की है, बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने। लेकिन सबसे बुरी बात यही है कि आप उनको एक्शन में नहीं देख पाओगे। वो एक मास्टरमाइंड की तरह काम करते हैं, एक अच्छे टीचर की तरह काम करते हैं, डीन की तरह काम करते हैं, बट फिर भी जो आप एक एक्शन हीरो के लिए अगर देखने आए हो उन्हें एज एन एक्शन हीरो, तो आप वो नहीं देख पाओगे। ये मुझे भी कहीं ना कहीं मलाल रहा। Bobby Deol के अलावा जो पांचों कैंडिडेट्स होते हैं उनका काम भी बढ़िया है, पांचों नहीं है तो इसलिए मुझे उनके नाम भी नहीं पता। तो ओवरऑल यही पाँच छः परफॉर्मेंसेज हैं जो देखने लायक हैं। इसके अलावा सबने अपना काम ठीक ठाक है और सबका बहुत ही छोटा छोटा रोल है। स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो एक घंटा अड़तीस मिनट की फिल्म है। अगर आप Bobby Deol के फ़ैन भी हो और अगर हम उनके काम को भी देखें तो भी पच्चीस मिनट, तीस मिनट या मैक्सिमम पौने घंटे का काम होगा उनका। उनके बिना जो पौना घंटा आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी वो एक डिजास्टर है, वो एक पेन है आपके लिए। सो, मतलब डेढ़ घंटे का स्क्रीन प्ले भी आपको बुरी तरह से टॉर्चर करता है। सो, आप गेस कर सकते हो कि कितना बुरा स्क्रीन प्ले लिखा होगा। डायरेक्शन की बात करूँ तो अतुल सब्रवाल की डायरेक्शन है, जिन्होंने इससे पहले यशराज फिल्म्स के लिए औरंगजेब जैसी फिल्म भी डायरेक्ट की है। लेकिन Class of 83 की मैं बात करूँ तो इसके अंदर उनकी डायरेक्शन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। मतलब ऐसा नहीं है कि हमने एटीज़ और नाइन्टीज़ के बैकड्रॉप पर बनी फिल्में नहीं देखी, आजकल तो काफ़ी ज़्यादा बनती हैं।
लेकिन जो विजुअल्स हैं फिल्म के पूरी की पूरी ईस्टमन कलर हैं, जो फूजी कलर जो यूज़ करते हैं विजुअल्स के अंदर, वो इतने पुअर हैं। और एक तो 80 परसेंट फिल्म डार्क के अंदर है, तो या तो डार्क के अंदर ही परफेक्शन ले जाते हैं आप, तो ये फिल्म कहीं बीच में रह गई और विजुअल्स आपको मतलब बहुत बुरी तरह से बोर करते हैं। सबसे नेगेटिव पार्ट वही है कि आप फिल्म देख नहीं पाते ढंग से और आपको फिल्म अट्रैक्ट नहीं कर पाती क्योंकि विजुअल्स काफ़ी ज़्यादा पुअर है। तो guys as my last word, Class of 83 एक एवरेज फिल्म है, लेकिन आजकल जो कंटेंट आ रहा है ओटीटी के ऊपर, अगर हम एक्शन थ्रिलर की बात करें उस लिहाज से देखें so it's a disaster, it's a failure. But फिर भी अगर आप Bobby Deol के फैन हो तो आप ऑब्वियसली एक बार देखोगे इस फिल्म को। लेकिन अगर आपका टाइम पास नहीं हो रहा और, और आपको कुछ देखना ही है तो आप देख भी सकते हो, but it's a disaster, it's a failure. So ये थे मेरे Class of 83 को लेकर REVIEW। मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी ही with Swara Bhaskar latest web series Flash के REVIEW के साथ, जो आज ही इरोस नाउ के ऊपर प्रीमियर हुई है। सो अभी के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो then like it, share it and don't forget to comment also. So subscribe भी कर लेना चैनल को। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you for watching.